तो यार FSR 3 को आप कैसे इंस्टॉल कर सकते हो गेम्स के अंदर तो यही देखने वाले हैं इस वीडियो में सबसे पहले आपको क्या करना है कोई भी ब्राउजर ओपन करना है और टाइप करना है लिस्ट ओफ गेम्स डैट सपोर्ट हाई फैडलिटी अफसकेलिंग और पहले साइट आएगी गेम पीसी गेमिंग विकी डोट कॉम इस पर आपको क्लिक करना है अगर फॉन में वह तो फाइंड इन पेज का ओप्शन वहां पर आता है किसी ब्राउजर में और पीसी की बात करूं तो यहां पर आप कंट्रोल प्लस एफ प्रेस करके सर्च मोड में जा सक तो हमने देखा Atomic Heart सपोर्ट करता है FSR 2.2 को तो सबसे पहले हम को इसकी में जो है गेम फाइल में जाना पड़ेगा अब में जो है यह नहीं है यह वाली डिरेक्टरी क्योंकि यहां पे जो है यह लॉंचर है और हमको चाहिए इसका में जो एकसी फाइल जो कि आप देख सक Win64 shipping.exe जहां पर उस गेम की यह वाली फाइल में लेना वहां पर आपको जो है मोड इंस्टॉल करना है अब हमको क्या करना है कि मोड फाइल चाहिए हैं और मैं यहां पर यूज कर रहा हूं लुक.fz का 0.10.3 तो ओपन करते हैं इसको और सबसे पहले चलते हैं common में और हमको यह तेनों फाइल हैं यहां से कोपी करनी हैं यहां पर पेस्ट करनी हैं same in files के साथ भी copy and simply paste अब आपको बैख आना है यहां पर एक और back और generic Fser में जाना है तो अब guys आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे हमको कई files मिलती है जो हमारी यह वाली file है यह है fsr 2.0 के लिए जो 210 वाली file है यह है fsr 2.1 के लिए और जो 220 है वो हमारी fsr 2.2 के लिए और इसको हम skip करेंगे तो atomic heart support करता है fsr 2.2 को तो हमको यह open करना है हमको इसको copy करना है और कर देना paste अब आपको double click करना है enable signature override पे yes and okay अब आपका काम यहाँ पे खतम हो चुका है simply आपको play game करना है तो हमारे game हो चुका है on or मैं दिखाता हूँ आपको graphic settings में जाके यहाँ पर मैं 1080p में चला रहा हूँ इसको medium हमारे preset है और अब यहाँ पर आप देख पा रहे होगे हमारा frame generation on है और DLSS on है यानि कि FSR 3 है हमारी यह DLSS नहीं FSR 3 है यह तो medium settings है आप देख पा रहे हो यहाँ पर और fps हमको मिल रहे हैं यहाँ पर 80 ठीक है लेकिन यहाँ पर कुछ off है आपको feel हो ही गया होगा यहाँ पर smoothness नहीं आ रही है हमारी लेकिन हमारे जो frames हैं वो 80 हो चुके हैं और हमको smoothness जो ही मिल रही है यह मैं बता सकता हूँ यह 30 fps है तो गई जब मैंने atomic heart ही क्यों choose किया मतलब इस वीडियो के लिए तो इसमें एक special बात है अभी और यही जो है main part है वीडियो का तो most of the games में जो आप जब आप यह apply करोगे जो भी मैंने steps आपको बताए वह वाले जब आप most of the games में apply कर दोगे तो आपका मतलब आपको कुछ भी करने की जुरत नहीं है आपके smoothness भी उतनी आएगी मतलब 80 fps जितनी और आपके जो है increase भी हो जाएंगे fps लेकिन atomic heart के साथ ऐसा नहीं है जो कि अभी हम fix भी करने वाले है लेकिन atomic heart जैसे ही कुछ games और हैं जैसे कि hogwarts legacy है rdr2 है और भी एक दो और है मैंने face किया है उनमें भी problem जो कि मैं अभी fix करने वाला हूं तो guys उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा back चलते हैं आपको फिर से जाना पड़ेगा game directory में और वहीं पर जाना पड़ेगा जहां पर मोड़ें इस्टोल किया है आपको यह वाली फाईल जो है हमने paste करें ति है वाली इसको ओपन करना है और यहाँ पर simnik default की जगे पर हमको replace झाला जो है यह वाला value हमकौ paste करदेना है यहां पर safe करदेना है और यह जो चीज़े हैं यह आप है इसना इत्रू बाइद सवरी जो यह default है यह replace DLSS FG वाले value से replace तभी करना है जब सारे steps करने के बाद भी आपके game में smoothness नहीं आ रही है लेकिन आपका FPS monitor है वो आपके FPS दिखा रहा है 80 और 90 जितने भी तब आपको step करना है वरना simply copy paste है enable override करो और खेलो कोई आपको कुछ नहीं करना replace वगरा लेकिन हमको इसमें करने की जड़रती और कई games और हैं जिन में हो सकती है तो आप try कर सकते हो तो यह game boot हो चुका है finally और आप देख सकते हो smoothness अभी हमको आ रही है settings दिखाता हूं आपको 1080p हमारी medium settings and super resolution यानी FSR 3 हमारी quality पे यह frame generation हमारा होन है medium setting से सारी लेकिन आपको इसमें face करनी पड़ेगी hood glitching जो की एक अच्छी चीज नहीं है लेकिन अगर आपको fps ज्यादा चाहिए है तो आपको करनी पड़ेगी तो यहाँ पर कुछ और बात है मैं आपको बताना चाहूंगा आपको क्या करना होगा कि जो brightness और जो contrast आता है game के साथ by default value में यानिके 50 पे आपको 50 पे ही रखना है वरना जो fsr3 mode break हो जाएगा और आपके fps decrease हो जाएगे अगर आप उसको 50-60 करते हो या 50-30 करते हो मतलब आप decrease करो या increase करो brightness को आपका जो है mode break हो जाएगा इसलिए आपको कुछ नहीं करना है और ray tracing के सा